प्यारे बच्चों, आज हम लोग देखेंगे अध्याय नौ, यानी कि आनुवंशिकता एवं जैव विकास अध्याय का पुनरावृत्ति। इस माध्यम से हम लोग इस अध्याय को फिर से एक बार देख लेंगे संक्षिप्त में कि इस अध्याय में हम क्या-क्या पढ़े। इस सिलसिले में हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि कैसे आनुवंशिकता होती है, जनन के समय कैसे गुणों जो है वो हस्तांतरित होती है एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में। उसके बाद हम लोग देखेंगे मेंडल के द्वारा दिया गया नियमों को, और मेंडल के नियमों के बाद हम लोग देखेंगे लिंग निर्धारण। ये पुनरावृत्ति का पार्ट वन है और भाग वन है, और इसके बाद भाग दो में हम लोग विकास, जैव विकास वाले हिस्से को देखेंगे।
अध्याय नौ, आनुवंशिकता एवं जैव विकास। बच्चों, आज हम लोग इस अध्याय का पुनरावृत्ति देखेंगे, यानी इस पूरे अध्याय में हम लोग जो पढ़े हैं उसको एक बार फिर से देख लेंगे। तो इस पुनरावृत्ति के क्रम में सबसे पहले हम लोग जिस के ऊपर बात करेंगे वो है जनन के समय उत्पन्न विभिन्नताएं वंशानुगत हो सकती है। यानी कि हम देखते हैं कि लैंगिक जनन के समय कुछ विभिन्नताएं युग्मज बनते समय गुणसूत्रों में आते हैं और वो पीढ़ी दर पीढ़ी जो है हस्तांतरण होते हैं। जैसे उदाहरण स्वरूप हम इस सूक्ष्मजीवी यानी कि बैक्टीरिया के माध्यम से देख रहे हैं, ये अपने दो संतति में दो तरह का विभिन्नताएं आया, एक में हम देख रहे हैं लाल रंग का, एक में हरे रंग का। फिर इनके जब संतति आए तो इनमें जो विभिन्नता आई थी वो अगले पीढ़ी में हस्तांतरण तो किए ही, साथ में कुछ नई विभिन्नताएं भी आ गए। तो इस तरह से पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्नताएं जो है वो जमा होते जाती है और एक समय अवधि के बाद ये विभिन्नताएं कुल मिला के एक बहुत बड़ा अंतर बनाती है जो एक नई प्रजाति का सृजन करती है। और इस नई प्रजाति या स्पीसीज के सृजन जो है वो स्पीसीज में विभिन्नताएं जो आती है उसे उत्तरजीविता के योग्य बना सकती है अथवा केवल आनुवांशिक विचलन में योगदान देती है।
दूसरा, प्रकृति की विविधता के आधार पर विभिन्न जीवों को विभिन्न प्रकार के लाभ हो सकते हैं। उष्णता को सहन करने की क्षमता वाले जीवाणुओं को अधिक गर्मी से बचने की संभावना अधिक होती है। पर्यावरण कारकों द्वारा उत्तम परिवर्त का चयन जैव विकास प्रक्रम का आधार बनता है। यानी जो ये विभिन्नताएँ आती है, जो विभिन्नताएँ वंशानुगति के नियमों को पालन करती है, ये विभिन्नताओं के आधार पर जीवों का प्राकृतिक चयन या प्राकृतिक वरण होती है। यानी कि जीव जो है अपने परिवर्तित परिस्थिति में अधिक अच्छे तरीके से वो अपने आप को उसमें ढाल लेते हैं और अपना संरक्षण कर लेते हैं, प्रजाति का संरक्षण कर लेते हैं। जैसे हम देखते हैं कि खौलते पानी में भी बैक्टीरिया या जीवाणु उपस्थित है, यानी उस परिवर्तित परिस्थिति में वो अपने आप को ढाल लिया है। आनुवंशिकता। आनुवंशिकता जनन प्रक्रम का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम संतति के जीवों के समान डिजाइन का होना है। आनुवंशिकी जेनेटिक्स जीव विज्ञान का वो शाखा है जिसके अंतर्गत आनुवंशिकता तथा जीवों के विभिन्नता वेरिएशन का अध्ययन किया जाता है। विज्ञान का मूल उद्देश्य आनुवंशिकता के ढंगों का अध्ययन करना है, अर्थात संतति अपने जनकों से किस प्रकार मिलती जुलती अथवा भिन्न होती है। इसी सिलसिले में हम लोग कर्णपाली का दो उदाहरण ले रहे हैं, जिसमें हम स्वतंत्र या जुड़े कर्णपाली के नाम से जानते हैं। अगर हम माता-पिता का कर्णपाली का अभिकल्पना या डिजाइन देखते हैं और बच्चों का देखते हैं तो हम पाते हैं कि कौन सा प्रभावी गुण है और कौन सा अप्रभावी गुण है। अगर माता-पिता में एक का स्वतंत्र कर्णपाली है या एक का जुड़े कर्णपाली है। इस तरह से हम देख रहे हैं कि माता-पिता में किसी का कर्णपाली का गुण जो है वो बच्चों में हस्तांतरण हुआ है। इसे हम आनुवंशिकता या हेरिडिटी भी कह सकते हैं। अब हम लोग देख रहे हैं वंशागत लक्षण। अभिलक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अर्थात माता-पिता से संतति में संचरण वंशागति कहलाता है। ये देखा जाता है कि एक ही माता-पिता के प्रत्येक संतान अपने आप में विलक्षण तथा एक दूसरे से भिन्न होती है। केवल समरूप जुड़वा बच्चों को छोड़कर इस प्रकार की विभिन्नताओं को विविधता कहते हैं। जैसे कि इन चित्रों में हम देख रहे हैं कि जितने भी बच्चे हैं वो अपने पिता माता से कैसे मिल रहे हैं।
इसके बाद हम लोग देख रहे हैं लक्षणों की वंशागति के नियम यानी मेंडल का योगदान। ग्रेगर जन मेंडल 1822 से अठारह सौ चौरासी इनका जीवन काल था। मेंडल ने अपने विज्ञान एवं गणितीय ज्ञान को समृद्धित किया। वो पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने प्रत्येक पीढ़ी के एक एक पौधे द्वारा प्रदर्शित लक्षणों का रिकॉर्ड रखा और गणना की। इससे उन्हें वंशागत नियमों के प्रतिपादन में सहायता मिली। उनके द्वारा किए गए कार्य को देखने से पहले हम उनका नियमों को देखते हैं जो उन्होंने वंशागति में योगदान दिए हैं। और इन नियमों को लिए, नियमों के लिए उन्होंने जो काम किया, उस काम के लिए, रिसर्च के कामों के लिए उन्होंने एक पौधे को चुना, वो है मटर के पौधे का। तो मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के पौधे का चुनाव इसलिए किया क्योंकि मटर के पौधे आसानी से उपलब्ध हो जाता है, ये एक साल में कई बार लगाया जा सकता है, इसका पुष्प आकार में बड़े और अधिक परागण क्षमतावान है और इनमें परागण को आसानी से किया जा सकता था। मटर के पौधे आसानी से बड़े हो जाते थे और इनका अध्ययन करना भी अत्यधिक सरल था। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि उन्होंने मटर के पौधे को क्यों चयन किया। उसका एक और कारण था कि मटर के पौधों के सात जोड़े विषम लक्षणों वाले होते हैं और उस सात जोड़े का विषम लक्षण क्या-क्या है वो हम लोग देख रहे हैं। सबसे पहले मटर का आकार गोल या झुर्रीदार होना, उसके बाद मटर का रंग हरा या पीला होना, फिर फली का आकार संकुचित या फुलाया हुआ होना, फिर फली का रंग हरा या पीला, फली का रंग हरा या पीला। ठीक उसी तरह से फूलों का रंग बैंगनी या सफ़ेद, पौधे का आकार लंबा या बौना और फूलों की स्थिति अक्षीय या टर्मिनल। तो इस हिसाब से सात जोड़े विषम लक्षणों वाले पौधे को उन्होंने चयन किया कि अलग-अलग विषम लक्षणों को जब वो संकरण कराते हैं तो प्रभावी या अप्रभावी लक्षणों को वो ठीक तरीके से समझ पाए या देख पाए और जिसे उन्होंने गणितीय पद्धति से उनको फॉर्मूला बनाए और उनको उस हिसाब से उनके अपने काम को प्रस्तुत किया। और इन काम के आधार पे जो निष्कर्ष निकल के आया उसे हम लोग मेंडल के नियम के नाम से जानते हैं। आनुवांशिकता से संबंधित नियमों को ग्रेगर जॉन मेंडल द्वारा प्रस्तुत किया गया, जिसे मेंडल के नियम कहते हैं, जो निम्नलिखित है। पहला नियम को हम लोग कहते हैं प्रभाविता का नियम यानी लॉ ऑफ डोमिनेंस। दूसरा नियम को हम लोग कहते हैं बी संयोजन संयोजन का नियम या लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या पृथक्करण का नियम लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या युग्मकों की शुद्धता का नियम law of purity of gametes.
तीसरा नियम को हम लोग कहते हैं स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। प्रभाविता का नियम जो है वो बताता है कि कैसे दो लक्षणों में एक लक्षण जो है वो प्रभावी होता है और एक जो है अप्रभावी होता है। इस लॉ ऑफ डोमिनेंस या प्रभाविता के नियम को इस तरीके से दिखाया गया है, जिसमें हम लोग देख रहे हैं कि ये पेरेंटल जनरेशन यानी कि पैतृक पीढ़ी है जिसके बीच में संकरण हो रहा है और संकरण में जो गुण प्रकट हुआ उस गुण को कहा जाता है प्रभावी गुण, और जो गुण प्रकट नहीं हो पाया उसे कहा जाता है अप्रभावी। और इस पीढ़ी को नाम दिया गया एफ वन पीढ़ी, और इस एफ वन पीढ़ी को जब सौ निषेचन कराया गया, सौ निषेचन कराया गया तो जो हमें निष्कर्ष मिलता है उसमें हम देखते हैं तीन चौथाई जो है वो हमको प्रभावी लक्षण दिख रहे हैं और एक चौथाई जो है वो हमको अप्रभावी लक्षण दिखाई दे रहे हैं। और इस निष्कर्ष को हम लोग थ्री इज टू वन या तीन अनुपात एक इसमें ढालते हैं। और ये है लॉ ऑफ डोमिनेंस, यानी कि अगर दो अलग-अलग गुणों वाले पौधों को हम लोग संकरण कराते हैं तो जो गुण प्रकट होता है वो है उसका प्रभावी। मेंडल ने कहा था कि दो गुण के बीच में हमेशा हर अभिलक्षण के लिए दो गुण होते हैं, एक प्रभावी होते हैं, एक अप्रभावी होते हैं। इसके बाद अगला नियम में अगर हम लोग चलते हैं वो है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन यानी बी संयोजन का नियम। इसमें हम देख रहे हैं कि एक लंबे पौधे को साथ एक बौना पौधा का संकरण कराया गया और पहला जनरेशन में यानी कि एफ वन जनरेशन में संतति जितने भी आए सब के सब लंबे आए, लेकिन संगर्थ थे यानी हाइब्रिड थे। इनके जीन को हम देख रहे हैं, इसमें बड़ी टी और छोटी टी दोनों लिखा गया है। और इस एफ वन संतति को जब आपस में स्व निषेचन करवाया गया, दोनों एक ही तरह के पौधे को यानी संगर्थ पौधे को स्व निषेचन कराया गया, तो हम देख रहे हैं कि एफ टू जनरेशन में, एफ टू के संतति में तीन लंबे पौधे आए और एक बौना पौधा आया, जिसे हम तीन अनुपात एक भी कहते हैं।
और इस लंबे पौधे में एक लंबा पौधा जो है वो संगत नहीं है, लेकिन दो जो है वो संगत है। एक जो है वो प्योर है और साथ में जो अप्रभावी लक्षण है वो भी एक चौथाई हिस्से में प्रकट हुआ है। तो यहाँ पे लॉ ऑफ सेग्रीगेशन ये बताता है कि एफ वन जनरेशन में जब गुण लंबे प्रकट हुए लेकिन उसमें जो अप्रभावी गुण थे यानी बौनेपन का जो गुण था वो उसमें छिपा हुआ रहा, वो नष्ट नहीं हुआ। जब स्वनिषेचन के समय युग्मज बनने का समय आया तो ये बौनेपन का गुण जो है अपना अस्तित्व कायम रखा और एक चौथाई हिस्सा में अपना गुण को प्रकट किया। तो इसी नियम को हम लोग नाम देते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन या विसंयोजन का नियम। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट या स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, जिसमें हम देख रहे हैं डायहाइब्रिड क्रॉस यानी कि द्विसंकर। तो इसमें हम देख रहे हैं ऐसे पौधे को चयन किया गया जिसमें दो गुणों का अंतर है, दो गुणों में वो अलग है। जैसे यहाँ पी जनरेशन यानी कि पेरेंटल जनरेशन या पैतृक जनरेशन, जिसमें हम देख रहे हैं एक को लिया गया है गोल और पीला बीज वाले पौधे को और एक में लिया गया है झुर्रीदार और हरे बीज वाले पौधे को। जब दोनों के बीच में संकरण होता है तो एफ वन जनरेशन में आया हमारा पीला और गोल बीज वाले मटर के बीज वाले पौधे, और इस एफ वन जनरेशन के पौधों को जब स्वनिषेचन कराया गया तब हमको मिलता है ये चार तरीके का संतति। चार तरह के संतति में हम देख रहे हैं कि एक में आया गोल पीला, एक में आया गोल हरा, एक में आया झुर्रीदार पीला और एक में आया झुर्रीदार हरा। तो गोल पीला और झुर्रीदार हरा ये दोनों जो है वो पेरेंटल जनरेशन से यानी कि पैतृक जनरेशन से मिल रहा है, लेकिन दो नए तरह के संतति आए जो नए कॉम्बिनेशन का नए अभिलक्षणों के जोड़ी के साथ आया और इसमें हम लोग पाए कि ये जो गुण थे ये दो अलग-अलग गुण स्वतंत्र तरीके से उनका अपव्यूहन हुआ और जब युग्मज बनने का टाइम आया, समय आया, तो ये जोड़ी जो है ये स्वतंत्र तरीके से बनाए।
एफ वन जनरेशन में ये चारों गुण जो है वो एक साथ थे, लेकिन जब इनका युग्मज बना तो ये पूरी तरह से स्वतंत्र थे कि कौन से गुण जो है किसके साथ जोड़ी बन के वो युग्मज में गया। तो इस तरीके से हम लोग मेंडल के तीनों नियमों को देखें। अब है आनुवंशिकता के कार्यविधि। कोशिका के डीएनए में प्रोटीन संश्लेषण के लिए एक सूचना स्रोत होता है। डीएनए का वो भाग जिसमें किसी प्रोटीन संश्लेषण के लिए सूचना होती है उस प्रोटीन को जीन कहलाता है। यदि इस प्रोटीन के जीन में कुछ परिवर्तन आते हैं तो बनने वाली प्रोटीन की दक्षता पर प्रभाव पड़ेगा, वो कम दक्ष होगी, अतः बनने वाले हार्मोन की मात्रा भी कम होगी तथा पौधा बौना होगा। जीन लक्षणों को नियंत्रित करता है। यानी आनुवंशिकता के कार्यविधि में सबसे पहले हम देख रहे हैं कोशिका में डीएनए जो है वो प्रोटीन संश्लेषण के लिए सूचना स्रोत है। दूसरा, प्रोटीन के जीन में अगर कुछ परिवर्तन आते हैं तो प्रोटीन की दक्षता पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। तीसरा, जीन जो है वो लक्षणों को यानी कि प्रोटीन के माध्यम से जो लक्षण प्रभावी होते हैं उन लक्षणों को नियंत्रित करता है। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं लिंग निर्धारण। लिंग निर्धारण यानी मनुष्यों में कैसे लिंग निर्धारण हो रहे हैं होने वाले संतति में। जैसे हम देख रहे हैं कि ये पिता और ये माता। अगर हम देखते हैं नर का।